मेरा नाम ज़ैनब, प्रीवियस नेम ritu khandelwal, पुत्री गणेश khandelwal. मैं आप सबको एक बात बताना चाहती हूँ। मेरे माता पिता ने जो gulzar पे इल्ज़ाम लगाए हैं वो सब झूठे हैं और उन्होंने जो भी बयान दिए वो भी झूठे हैं। मैं आप सबको मेरा मैरिज एग्रीमेंट दिखाती हूँ। ये मेरा मैरिज एग्रीमेंट है, इसमें मेरे खुद के सिग्नेचर है, ये मेरे फिंगरप्रिंट है। मेरे घर वाले बोलते हैं कि सिग्नेचर फेक है, लेकिन फिंगरप्रिंट फेक नहीं हो सकता है। ये मेरे खुद के फिंगरप्रिंट्स है, चाहे तो आप देख लें, ये मेरे फिंगरप्रिंट है। मैंने खुद ने यहाँ आके निकाह किया है, पहले भी मैं खुद आई थी, अब भी मैं खुद आई हूँ। ये मेरा स्टेटमेंट है, ये मेरा मैरिज एग्रीमेंट है और ये हाई कोर्ट के ऑर्डर है जो कि मेरे घर वाले कहते हैं फेक है। ये फेक नहीं है, ये सारे सिग्नेचर मेरे हैं और कोर्ट के ऑर्डर कभी झूठे नहीं होते हैं। ये मेरा कल का स्टेटमेंट है जो मैं यहाँ police वालों को दे चुकी हूँ और हमने वहाँ भी स्टेटमेंट भिजवा दिया है। इसमें मैंने अपना बयान दिया है, जो भी है सब मैंने खुद बोला है और उन्होंने लिखा है। ये सारा मेरा स्टेटमेंट है। मेरे घर वालों ने जो भी वहाँ पे एप्लीकेशन दी थी कि gulzar मेरे साथ छेड़छाड़ करता था, ये करता था, वो सब झूठ है। ना उसने कभी मेरा रास्ता रोका, ना उसने मुझे कभी छेड़ा। वो मुझे यहाँ नहीं लेके आया, मैं खुद उसके साथ यहाँ आई हूँ। और अगर वो मुझे लेके आता, ये मेरा बोर्डिंग कार्ड है, मैंने खुद बोर्डिंग करवाई, फ्लाइट की टिकट खुद करवाई, मैं खुद से आई हूँ। मेरी फ्लाइट थी अहमदाबाद से दिल्ली की, उसके बाद दिल्ली से श्रीनगर की फ्लाइट थी। ये मेरी अकेले की टिकट है, इसमें मेरा नाम अकेले दिया है, मेरे साथ कोई नहीं था, मैं अकेली आई थी। ये आप लोग देख सकते हैं मेरी फ्लाइट की टिकट। उसके अलावा ये मेरा निकाहनामा है जो कि मैंने श्रीनगर में हाई कोर्ट में आके निकाह किया था। ये मेरा निकाहनामा है, सब कुछ सच है, इसमें कुछ भी फेक नहीं है। ये मेरे घर वाले कहते हैं कि मैं एटीन प्लस नहीं हूँ। ये मेरी टेंथ की मार्कशीट है, इसमें मेरी डेट ऑफ बर्थ दे दे रखी है, आप लोग देख सकते हैं। और ये मेरी real original date of birth है, ये मेरी real original date of birth है, ये भी आप देख लो। इसमें साफ साफ लिखा है कि अभी मैं नाइनटीन रनिंग हूँ। मेरे घर वाले बोलते हैं मैं एटीन प्लस भी नहीं हूँ, ये भी झूठ है। ये सब देख लो आप, मेरी फ्लाइट की टिकट है, सब कुछ मैंने खुद से किया है, उसने मेरे साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की है। चाहे तो आप कुछ भी कर लें, सी सी टी वी फुटेज दिखवा लें आप एयरपोर्ट पे, वहां मैं अकेली हूँ, मुझे कोई जोर जबरदस्ती खींच के नहीं लाया है। और एस पी साहब से मेरा निवेदन है कि मेरे घर वाले जो झूठा झूठा इल्जाम लगा रहे हैं और जो कह रहे हैं वो मुझे बहुत तंग कर रहे हैं। मैं अठारह साल अठारह साल से ऊपर हूँ, मुझे अपनी जिंदगी जीने का हक है, मैं खुद के लाइफ के फैसले खुद कर सकती हूँ और मैं अपने पति gulzar के साथ बहुत खुश हूँ अपने घर में, मुझे किसी की कोई जरूरत नहीं है उसके सिवाय। और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे माता पिता जो बोल रहे हैं वो सब झूठे हैं और इल्जामों को फेक मानो।
हेलो, मेरा नाम gulzar अहमद। अभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये सब कुछ सच क्या है और झूठ क्या है, जो कि इनके पापा ने, ज़ैनब के पापा ने, प्रीवियस नेम ritu khandelwal, इनके पापा ने मुझ पे बहुत इल्ज़ाम लगाए हैं कि मैं barmer में डेढ़ साल तक था।
तो बोल रहे थे वो इल्जामों में इन्होंने हमारी बेटी को छेड़ा, जो कि ये सब कुछ झूठ था। इनका रास्ता रोका, इनको छेड़ा, इनको पता नहीं क्या क्या किया। तो ये अब अपने मुंह से बताएंगी। क्या ज़ैनब ये सब कुछ सच है क्या?
नहीं, ये सब झूठ है। इसने मेरे साथ कभी छेड़छाड़ नहीं की। मेरे घर वाले कहते हैं इसने मेरा रास्ता रोका, इसने मेरा कभी रास्ता नहीं रोका, ना इसने मेरे साथ कोई छेड़छाड़ की, ना इसने मुझे कभी कोई इशारे किए। ये सब कुछ है जो हमारी मर्जी से हुआ है, हमारी रजामंदी से हुआ है। इसमें इसका कोई हाथ नहीं है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है।
अच्छा भाइयों, इसके पापा ने एक और भी वहां पे अपील दर्ज करी है कि इसको इसका ब्रेन वॉश किया गया है, अच्छा इसका किडनैप किया गया है। क्या ज़ैनब ये सब कुछ सच है क्या?
ये भी झूठ है, मेरा किडनैप नहीं हुआ। अगर मेरा किडनैप होता तो मैं अहमदाबाद बस से क्यों उतरती, जबकि मेरी टिकट बड़ौदा तक की थी। मैं बड़ौदा जाने की बजाय अहमदाबाद क्यों उतरती अगर मेरे साथ जबरदस्ती होती तो। और बस से कोई मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता, क्योंकि वो बस हमारे वहाँ की है, बस वाले जानते भी हैं, उनके रहते को बस में जबरदस्ती करके मुझे कैसे उठा के लेके जाता। ये सोचने वाली बात है। आप लोग भी जरा गौर करके सोचिए कि मेरे साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं हुई है। मैं बड़ौदा खुद बड़ौदा जाने की बजाय मैं अहमदाबाद खुद उतरी थी, वहां से मैं फ्लाइट में भी खुद चढ़ी थी और वहां से मैं अपने घर भी खुद आई थी। तब ये वहां मौजूद भी नहीं था और इसे पता भी नहीं था, इसका इसमें कोई हाथ नहीं है।
अच्छा जी, अभी इनके पापा ने बोला है कि बीस दिसंबर का इनका एग्जाम था, हिस्ट्री का पेपर था, वो न्यूज़ भी बिल्कुल फेक है। क्या आप ज़ैनब बताओगी सबको कि आपका एग्जाम कब था?
ये भी झूठ है। बीस दिसंबर को मेरा कोई एग्जाम नहीं था, मेरा एग्जाम बीस फरवरी को था सेकेंड ईयर का। चाहे तो आप कॉलेज में जाके पता करवा सकते हैं, क्योंकि मेरे एग्जाम दिसंबर में नहीं होते हैं, हमारे एग्जाम फेब में होते हैं। आप कॉलेज में जाके पता करवा सकते हैं कि मेरा एग्जाम बीस दिसंबर दिसंबर की बजाय बीस फरवरी को था। ये भी झूठ है।
अब हम रिक्वेस्ट करते हैं दोनों हाथ जोड़ के वहां के एस पी साहब को, वहां के जो भी है, हमारे पीछे मत लगो। हमने अपनी रजामंदी से शादी की है, कोई गुनाह नहीं किया है, अपनी लाइफ हम जीना चाहते हैं। हम हाथ जोड़ के विनती करते हैं कि हमें अपनी लाइफ जीने दो, मत तंग करो हमें।
एस पी साहब से रिक्वेस्ट है मेरी, प्लीज़ मेरे घर वाले जो झूठा झूठा आरोप लगा रहे हैं वो भी सब झूठे हैं। मैं gulzar के साथ, अपने पति के साथ मैं बहुत खुश हूँ और मैं लाइफ टाइम इसी के साथ रहना चाहती हूँ, इसी के साथ मरना चाहती हूँ। मेरे पीछे हाथ धोके ना पड़े। पापा आपसे भी रिक्वेस्ट है, मैंने जो किया अपनी मर्जी से किया, अब आप भी शांति से रहें घर में और प्लीज़ मुझे भी शांति से रहने दें, हमें तंग ना करें प्लीज़।